हेलो दोस्तों यह question वैसे आपको average के method से कद बनाने वाला लग रहा होगा question ऐसा है, balling average आप बुम्रा वा 24.85 runs per wicket he took 5 wickets for 52 runs in his last match due to which his average decreases by 0.85 runs per wicket find total number of wickets till his last match मतलब बुम्रा है उन्होंने, उनका जो balling average है वा 24.85 runs per wicket है और अपनी आखरी पारी में उन्होंने 22-5 wicket लिए तो यह बताईए कि आखरी match और उसके बाद उनका जो balling average है वो 0.85 runs से घड़ जाता है तो उन्होंने total number of wickets अपने आखरी match में किते लिए यह question आपके banking में SSC में बहुत ही frequently strike question पूशे जाते हैं वैसे आपको average वाला question देख रहा है लेकिन अगर आप इसको average बना जाओगा तो बहुत lindy है तो इसको मैं आपको allegations से बनागे दिखाता हूं बहुत easy तरीके से तो सबसे पहले हम अपने जो उसके last match में उसके जो average है वह देखेंगे बावन देखेंगे अगर उसके पांच बेकिट लिया है तो average होगा उसका 10.4 जो आप काटेंगे तो 10.4 आएगा अब हमको कुछ नहीं करना है अरली पहले उसका average कैसा था now मतलब अब उसका average क्या हो गया है इसमें आप देखेंगे last match का तो पहले उसका average था 24.85 और आखरी match में उसका average है 10.4 यह दोनों को मिलाया तो यह बोल रहा है कि उसका average 0.85 घट गया इसमें से दोस्तों 0.85 माइनस करोगे तो यह आपको आजाए 13.6 और जब इसमें से आप इसको मैंस करोगे तो सीधे सीधे 24.85 गया तो only 0.85 अब उसके बाद जब यह जो आता है आपका quantity ratio होता है मतलब यह इसके wickets हैं अब बोलो कि points में wickets कैसे आते हैं तो इस point में एक खटाएंगे तो इतर एक जूड लगे इसको अटाएंगे तो यह 178,136 और 175,85 फिर पांच से काट पांच चेकंगे 5,16 बचे दो दोस्तों उसका अगर पहले 16 विकेट थे तो आखरी मैच में एक विकेट था लेकिन आखरी मैच में दोस्तों ने यह 5 विकेट यह 5 होगा तो अब दोनों दोस्तों इन दोनों उन्होंने अपने अब तक और लास्ट मैच में मिला के लिए 17 विकेट इस 17 में इसी पांच से मल्टिप्लाइ कर देंगे तो टोटल उसके 85 विकेट हो जाएंगे तो दोस्तों यह देखा आपने कि हमने कितनी आसानी से सूर कर लिया अगर आप से प्रैक्टिस करेंगे तो और भी जल्दी सूर कर सकते हैं थैंक यू बेरिमच